Hello guys, welcome to our YouTube channel mister sunlight. और SUNLIGHT के इस बेहतरीन और ख़ास एपिसोड में आप सभी का वापस से स्वागत है दोस्तों। आज हम बात करेंगे चाइना का जो एक मैसिव RADIO TELESCOPE है जिसका नाम है FAST। ये ऑपरेशनल हो चुका था जो कि जनवरी में, और अभी ये दावा कर रहे हैं इस टाइम पर भी न्यूज़, हाल ही की न्यूज़ है, एक दिन पहले, अभी कुछ ही घंटों पहले की न्यूज़ है कि ALEINS की तलाश में निकलेंगे ये सितंबर में। अच्छा, ये तो खैर बात हुई, ये तो सिर्फ मीडिया में फैलाने की एक मसाला वाली न्यूज़ हो गई कि हाँ यार ALEINS ALEINS। वैसे क्या मतलब होता है ALEINS के, किस हिसाब से ये लोग बात कर रहे हैं और, अ, एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स किस हिसाब से ALEINS को देखता है, तो वो हम इस वीडियो में जानेंगे ही जानेंगे। और दूसरी बात बता दूं, ये WORLD LARGEST TELESCOPE है, radio telescope, one of its kind. मतलब कि, अ, बहुत सारे टेलीस्कोप्स होते हैं ऑप्टिकल, उसके बाद एक्सरे और अलग-अलग तरीके की वेवलेंथ की जो, अ, टेलीस्कोप्स होते हैं, और उसमें से जो RADIO TELESCOPE है उस पर सबसे ज़्यादा बड़ा है। आप देख सकते हैं फोटो में कितना बड़ा है, मतलब ये 30 फुटबॉल ग्राउंड जितना बड़ा TELESCOPE है दोस्तों। और, आ, मतलब होते क्या है वैसे टेलीस्कोप्स, अगर ये है तो ये है क्या, ये डिशेस की, ये एक डिश है, ये डिश होती है ना हमारे इधर, डिश टीवी होता है, एयरटेल का जो डिश है वो एक ऐसा डिश है। ये मान लीजिए एक बहुत बड़ा डिश है जो कि रिसीव करेगा बहुत सारा वे-, अ, वेव्स फ्रॉम द यूनिवर्स और गैलेक्सीज से, और हमें फिर बताएगा, एक्सप्लोर करेगा वो सब चीज़ों को, वेवलेंथ्स को, नैनो नैनो हर्ट्स की वेवलेंथ्स को एक्सप्लोर करेगा और फिर हमें इन्फॉर्मेशन देगा। और आखिरी जो तीसरी आखिरी बात मैं आपको बताऊंगा इसमें ये कि इंडिया अभी कहाँ पे खड़ा है, इंडिया का जो ऑब्जर्वेटरी है इसके ऊपर, RADIO TELESCOPE के ऊपर, और जो इंडिया का रिसर्च है इन चीज़ों में वो अभी कहाँ पे, आ, उसका स्टेटस क्या है इस टाइम पर, इन सब चीज़ों की दोस्तों बात करूंगा। मतलब एक पूरी क्लैरिटी के साथ आपको भेजूंगा इस वीडियो के अंत तक। आप जब वीडियो छोड़ के जाएंगे तो एक बिल्कुल अल्टीमेट लेवल तक आप, अ, समझ चुके होंगे काफ़ी चीज़ों को। तो चलते हैं, शुरू करते हैं ना दोस्तों। तो इसका नाम क्या है, इसका नाम है FAST। FAST मतलब कि इसकी डेफिनेशन है FAST, और FAST बता देता हूँ आपका इसका मतलब क्या है, 500 मीटर एपरेचर Spherical TELESCOPE। अब 500 मीटर का मतलब आप ये मान लीजिए इसका 500 मीटर क्या है, डायमीटर है, मतलब कि आधा किलोमीटर का इसका डायमीटर है। सर्कल होता है ना, सर्कल होता है, ये सर्कल है और ये, ये 500, ये आधा किलोमीटर इसका, अ, ये है क्या डायमीटर है, इतना बड़ा है, इतना मान लीजिए आप समझ जाएंगे। और इसको कहा गया है high eye of the sky और आई ऑफ द हेवन, यानी कि, अ, जो, अ, पूरी दुनिया को, पूरे ब्रह्मांड को देखने वाली वो चीज़, उस वो नज़रें, मतलब पूरी ब्रह्मांड को जो चीज़ दे सकती है उसका नाम ऐसे रखा हुआ है। इसका नाम जो, अ, पालतू नाम है इसका क्या है, Tianyan है, जो भी इनकी भाषा में कहते हैं। अच्छा, इसका साइंटिफिक गोल क्या है, अब क्या इसके लक्ष्य हैं, क्या करेगा। जो ALEINS की मैं बात कर रहा हूँ ना दोस्तों, कि ALEINS की, अ, ये ढूंढेगा सितंबर में, या अभी जो फुल, फुली ऑपरेशनल हो चुका है ये, मान लीजिए ज-, जनवरी में जो रिपोर्ट आई थी कि जो फुली ऑपरेशनल हो चुका है, और जो आर्टिकल मैं पढ़ रहा हूँ उस तभी का है कि ये अब करने वाला क्या है, ये करने वाला है कि पल्सर्स की तलाश में इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव होगा तो स्टडी द पल्सर्स। अब पल्सर्स क्या होते हैं दोस्तों, वीडियो आपके सामने चल रही होगी, आप, आ, वैसे समझ पा रहे होंगे। पल्सर्स होते हैं कुछ न्यूट्रॉन स्टार्स होते हैं। न्यूट्रॉन स्टार्स ये मान लीजिए कि आप आ, ऐसे स्टार्स जो कि मान लीजिए पंद्रह माइल पंद्रह माइल होता है ना, पंद्रह माइल आप ये डबल कर लीजिए, यानी कि तीस किलोमीटर का कुछ उनका डायमीटर होगा, इतना तीस किलोमीटर वो इतना तीस किलोमीटर का कुछ होगा, वो स्टार होगा, और उसके अंदर हमारे जो सूरज है ना, सूरज, उससे ज़्यादा एनर्जी उस स्टार के अंदर होगी, इतनी कम जगहों के अंदर। और वो न्यूट्रॉन उसके अंदर से मैग्नेटिक वेव्स निकलेंगी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकलेंगी, कुछ साइंटिफिक टर्म आपको नहीं समझ में आ रही होंगी, कुछ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकले नि, निकल रही होंगी, और मैग्नेटिक उसके जो पोल्स हैं उसमें से ये सारी चीज़ निकल, मैग्नेटिक पोल्स में से निकल रही होंगी इतनी सारी वेव्स, उसको ही डिटेक्ट करेगा। और जो पल्सर्स हैं, ये पल्सर्स जो होते हैं इनको डिटेक्ट तो करते थे, और भी जो ऑब्जर्वेटरीज हैं और भी जो रेडियो टेलीस्कोप्स और अलग अदर टेलीस्कोप्स हैं ऑब्जर्व करते हैं, लेकिन ये हाईली सेंसिटिव ऑब्जर्वेटरी होगी, यानी कि बहुत छोटी सी हलचल होगी ना दोस्तों, बहुत छोटी सी हलचल को भी ये डिटेक्ट कर पाएंगे। यानी कि मान लीजिए कि बहुत दूर, बहुत लाइट ईयर्स दूर, बहुत मतलब कि मान लीजिए बहुत लाइट ईयर्स एंड लाइट होता है ना, लाइट लाइट ईयर्स बहुत दूर, ये साइंस की टर्म्स में वैसे काफ़ी लोग सोच रहे होंगे क्या है लाइट ईयर्स। ये मान लीजिए जैसे सूरज को हमारे अर्थ में पहुंचने के लिए आठ मिनट चाहिए होते हैं, मतलब कि अगर सूरज किसी दिन बंद भी हो गया तो हमें आठ मिनट बाद पता चलेगा कि अच्छा सूरज बंद हो चुका है, मतलब वो आठ मिनट पहले हमारे से। तो ये मान लीजिए कि कई लाखों साल पहले वहाँ पर कोई दो तारे ऐसे एक दूसरे से टकराए होंगे और जो वहाँ से लाइट निकली होगी ना, वो आज हमारे सामने आ रही है। तो वो बहुत पहले सालों, मतलब करोड़ों सालों पहले या लाखों सालों पहले ऐसी चीज़ें हुई होंगी और हमें आज पता चल रहा है। तो वो चीज़ों के बारे में, और ऐसी कितनी हलचल होती रहती होंगी स्पेस के अंदर, है ना, ब्रह्मांड के अंदर, वो चीज़ों के बारे में भी दोस्तों ये हमें बताएगा, एक्सप्लोर करेगा। तो ये है। और वैसे अगर बताया जाए तो क्या सर इतना बड़ा है ये, इसका मतलब क्या हुआ, मतलब ये आधा किलोमीटर तो इसका वो डायमीटर ही हो गया, और इतना बड़ा आपने जो इमेज में दिखाया, अभी भी इमेज चल रही होंगी आपके सामने, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि इसमें सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ आधा किलोमीटर एक साथ पूरा उसको यूज़ करेगा, नहीं, उसका उसमें से सिर्फ 300 मीटर वाला जो एरिया होगा, सरफेस एरिया, 300 मीटर वाला जो डायमीटर का सरफेस एरिया होगा वो ही यूज़ होगा। मतलब मान लीजिए अगर ये एक पूरा डिश है उसका, तो उसमें से सिर्फ ये अगर ये 300 मीटर इस इसी वाले एरिया के अंदर जो है वो लोग अपना जो है एक तरीके की रिसीविंग करेंगे, यहीं पे भी एक टाइम पर जो है रिसीव कर पाएंगे। ऐसा पूरा नहीं कि पूरे टाइम पर पूरी जगह से रिसीव होगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है ना। और आ, इसके काम के, इसके ऑब्जेक्टिव्स आपको अगर बता दूं तो ये देखिए, large scale neutral hydrogen survey करेगा, उसमें सबसे मेन है पल्सर ऑब्जर्वेशन जो मैंने आपको बताया, वैसे तो ज़्यादातर यही है। उसके बाद आ, आ, उसके बाद और चीज़ें दिखाता हूँ आपको। देखिए, डिटेक्शन ऑफ इंटरसेलुलर मॉलिक्यूल्स। अब ये इंटरसेलर क्या होता है, ये मूवी भी थी, मूवी नहीं है, ये है इंटरसेलर मतलब जैसे कि दो स्टार्स होते हैं, जैसे कि अगर मान लीजिए दो स्टार का मतलब आप मान लीजिए कि एक सूरज जितने, सूरज को मान लीजिए, मैं जब स्टार बोल रहा हूँ तो आप सूर्य को अपने आप में रखिए, अपने माइंड में रखिए, ठीक है ना। तो जैसे एक सूरज है, एक और दूसरा सूरज है, इन दोनों के बीच में जो चीज़ है ना, जैसे कि हमारा स्पेस जिसे हम कहते हैं खाली जगह, वो खाली जगह क्या है, उसके अंदर गैसेज हैं, आयोनिक चीज़ें हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, उन सब चीज़ों को इंटरसेलर कहते हैं, इंटरसेलर मीडियम कहते हैं, ठीक है ना। वो चीज़ों के बारे में ये पता करेगा क्या है मॉलिक्यूल्स, उनके बीच में रिएक्शंस क्या होती हैं, हर एक चीज़ के बारे में, मतलब ब्रह्मांड में जो बीच में वो चीज़ें उनके बारे में पता करेगा, इस इसके बीच के तत्वों के बारे में पता चलेगा, हर एक चीज़ के बारे में आपको पता करेगा। और एक स्काई सर्वे करेगा, स्काई सर्वे के बारे में दिखाता हूँ, ये देखो अब लिखा हुआ है FAST will also perform two sky surveys. अब इस स्काई सर्वेज क्या होते हैं? स्काई सर्वेज होते हैं ब्रह्मांड का एक सिस्टमैटिक चीज़ बनाना। जैसे कि मान लीजिए हम अगर बोलते हैं कि एनिमल्स होते हैं तो एनिमल में एक होता है डोमेस्टिक एनिमल, एक होता है वाइल्ड एनिमल। ऐसे सिस्टमैटिक वे में एक माइंड माइंड मैप बनाना, रोड मैप बनाना और एक मैप बनाना कि अच्छा ये चीज़ें होती हैं इसके अंदर, इसके बाद ये कंस्टिट्यूएंट होते हैं, आ, अच्छा ये सुपरनोवा होता है, नेबुला होता है, स्टार्स होते हैं, ब्लैक होल किस तरीके से उसके क्या क्या पार्ट होता है, अलग अलग चीज़ों के बारे में विस्तारपूर्वक हमें जानकारी देगा उस स्काई वो स्काई सर्वे होता है, यानी कि पूरा एक्सप्लोर कर देगा आपकी पूरी यूनिवर्स को। तो वो दोस्तों ये करने वाला है। अच्छा, ये ऐसा नहीं है कि ये 2016 में स्टार्ट हुआ। अब इसका जो हिस्ट्री थोड़ा अगर बता दूं मैं आपको, 2016 में जब ये दोस्तों स्टार्ट हुआ तो ऐसा नहीं कि हमने एक साल पहले सोचा और अगले साल इसे बना दिया। देखें 2008 से इसका कंस्ट्रक्शन वर्क जो है शुरू हो चुका था, फंडिंग इसकी जो है 2008 से जो है शुरू हो चुकी थी और करीबन इससे मान लीजिए यूएस डॉलर जो है, यूएस डॉलर जो है 17 करोड़ रुपए लगे हैं, 17 करोड़ लगे हैं, ठीक है ना, 17 करोड़ यूएस डॉलर लगे हैं। अब बात यहाँ पर याद आती है कि आ, इसका मतलब ये 20 साल पहले का विजन था, यानी कि जो चाइना के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने 20 साल पहले सोच लिया था कि अच्छा ऐसा RADIO TELESCOPE होगा, इस जगह पर होगा, आ, चाइना के इस जगह इस ए, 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 ऐसी जगह पर होगा। अच्छा, ये आप सोच रहे होंगे कि हर जगह बन सकता है क्या, टे, TELESCOPES होते हैं वो हर जगह? नहीं दोस्तों, आजकल आप सुन रहे हो एयर पोल्यूशन, लैंड पोल्यूशन, एक पोल्यूशन होता है लाइट पोल्यूशन। जैसे कि हमने सोचा होगा, हमने देख, देखते हैं इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रखा है। अगर हम जैसे न्यू दिल्ली, गुड़गांव, गाजियाबाद, नोएडा जैसे इलाकों को देखें, अगर मानता हूँ मैं, क्योंकि मैं इन्हीं इलाकों में रहता हूँ, तो मुझे पता है कि यहाँ पर अगर आप फ्लैट्स देखें तो वहाँ पे कितना ज़्यादा लाइट पोल्यूशन होता है। आप रात के वक्त देखेंगे तो आपको आ, बिल्कुल स्टार्स दिखेंगे नहीं, जो हम स्टार्टिंग में पढ़ते थे ना बचपन में कि ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, वो सब गायब हो, होते जा रहे हैं। तो लेबोरेटरीज और ऑब्जर्वेटरीज वहीं बनती हैं जहाँ पूरा एक खाली आसमान होता है, जहाँ पे लाइट पोल्यूशन नहीं होता। हालांकि जो लाइट्स होती हैं हमारे आसपास वो हमें डिस्टर्ब नहीं कर सकती, क्योंकि अगर वो डिस्टर्ब करेंगी तो उनकी जो वेवलेंथ होगी वो हमारी जो रेडियो वेव्स होगी उसको डिस्टर्ब करेगी और उसमें इंटरप्शन करेगी, जिसकी वजह से हमारी जो रीडिंग्स आएंगी वो गलत आ सकती हैं। तो इस हिसाब से वो एक ऐसी जगह पर होगी जहाँ पे पूरा खाली है। और RADIO TELESCOPE की अगर बात करूँ तो रेडियो वेव्स तो ऐसी चीज़ होती है दोस्तों, हमारे मोबाइल में भी रेडियो, हम जिससे बात करते हैं तो वो रेडियो वेव्स के सारे हमारे आसपास ऐसी रेडियो वेव्स फैली हुई हैं, तो हम देख तो नहीं पा रहे उन्हें, लेकिन हमारे आसपास तो हैं। हमारा जो रेडियो जो कि नाइन्टीज़ के दशक से हम देख रहे हैं, वो रेडियो तो हम खाली डिवाइस है, उसका नाम रेडियो है, लेकिन यूज़ क्या करता है, उसकी प्रॉपर्टी वो किस चीज़ को यूज़ करता है, वो रेडियो वेव्स को यूज़ करता है ये सब सिग्नल्स के लिए। मतलब वो कहीं दूर बैठे रेडियो ट्रांसमिट कोई कर रहा होगा, फिर वो उसे खींच रहा होगा। मैं आम आम लोगों के लिए बता रहा हूँ, अब जो जो साइंस पढ़ते हैं उन, उनको तो ऐसे समझ में आ ही रहा होगा, लेकिन मैं थोड़ा आम जो लोग हैं, जैसे कि जो बूढ़े लोग होते हैं जिन्हें नहीं पता है अभी इतना साइंस क्या है, तो उन्हें थोड़ा आम भाषा में सोच रहा हूँ कि उनको भी पता लग जाए। तो इस हिसाब से वो एक ऐसी जगह पे बनाते हैं सब चीज़ें, जैसे किसी एक गाँव में बना देंगे, और या फिर आप ये मान लीजिए किसी एक हाई लेवल एल्टीट्यूड पे बनाएंगे जहाँ से आसमान और जो ये है क्लाउड्स के बीच में जो डस्ट है और अलग अलग चीज़ें मैटर करती हैं दोस्तों। मतलब बिल्कुल साफ होना चाहिए आपका जो इलाका है जहाँ से आप चीज़ें रिसीव कर रहे हैं और जहाँ से वो चीज़ है, तो वो बिल्कुल साफ होना चाहिए। अच्छा, आप सोचोगे TELESCOPE जो ये है ये अलग कैसे है? ये मतलब ये तरीके से ऐसा है कि ये डिश एंटीना की तरह काम करता है, सिग्नल रिसीव करता है और उसके बाद में रीडिंग के हिसाब से डिटेक्ट करता है हर चीज़ को। अभी आपको इमेज में दिख रहा होगा कि अलग अलग तरीके की जो सिग्नल्स होते हैं, अलग अलग तरीके की जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होते हैं और उनके जो टेलीस्कोप्स होते हैं, जैसे कि x ray telescope, radio telescope, optical telescope, इनकी अलग अलग इमेज बनती है। तो RADIO TELESCOPE इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि ये एक अच्छी इमेज बनाता है और इस इमेज से हमें बहुत चीज़ें पता लगती है। मतलब कि जो हमें ऑप्टिकल TELESCOPE से पता लग, नहीं लग पाता अलग अलग चीज़ें, अलग अलग चीज़ों के बारे में, टेम्परेचर, उसके बाद डेंसिटी कितनी उस जगह पर, उस, उस चीज़ की घनत्व, ब्लैक होल के बारे में और अलग अलग चीज़ों के बारे में ये RADIO TELESCOPE बहुत ही प्रिसाइजली बताता है, ठीक है ना। ये इसकी खासियत हो जाती है। आखिरी में आप साइंटिस्ट हैं, चाइना के लोग हैं, अब चाइना के लोग कंपैरिजन तो करते ही हैं। अब इन्होंने कंपैरिजन किस चीज़ से किया हुआ है, इन्होंने कंपैरिजन किया हुआ है जो यूएस का आ, एक सेगमेंट, यूएस का जो ऑब्जर्वेटरी है आरबी को करके, उससे इन्होंने अपना कंपैरिजन किया और इन्होंने बताया कि, कि, कि पचास परसेंट जो है ज़्यादा एफिशिएंट है, ज़्यादा सेंसिटिव है, नैनो, नैनो हर्ट्स वेवलेंथ को भी ये डिटेक्ट कर पा रहा है। और दूसरी बात इन्होंने क्या बताई है कि चार सौ गुना ज़्यादा वॉल्यूम को ये कवर कर पाएगा। जैसे अगर मान लीजिए कोई पहले लेबोरेटरी ऐसी थी यूएस की, जो पहला रेड जो TELESCOPE है वो अगर समझ लीजिए इतना एरिया कवर कर पा रहा है तो इसका चार गुना, मान लीजिए एक ये हो गया, फिर दो, फिर ऐसे तीन, और ये चार गुना इतना बड़ा, ये छोटा सा था और ये चार गुना कवर कर लेगा, उतने एरिया को एक्सप्लोर ज़्यादा करेगा। तो ये हम देखने को अब यहाँ लिखा हुआ है, देखिए एरिबिको use it entire surface to observe something. और एरिबिको की क्या गलत, थोड़ी जो एरिबिको से जो आगे निकलता है वो तीसरी बात में क्या निकलता है कि ये फिक्स नहीं है, मतलब ये अपने आप को मूव कर सकता है, जैसे ऐसे करके अपने डेस्टिनेशन को घुमा सकता है, ऐसे ऐसे करके भी चीज़ों को अलग अलग सरफेसेस से इमेजेस दे सकता है। क्योंकि इसके अंदर मान लीजिए सेगमेंट है, मिरर जैसे है, मिरर जैसे समझ लीजिए अगर ये ऐसा है, है ना, इसके अंदर मिरर जैसे लगे हैं, ऐसे करके ऐसे करके इन मिरर्स ने ऐसे करके इन्होंने बना रखा है, ऐसे करके सरफेस को बना रखा है। तो ये करीबन पैंतालीस सौ मिरर्स ऐसे मान लीजिए सेगमेंटेड मिरर्स इसके ऊपर लगे हुए हैं, इसके सरफेस के ऊपर, जिसकी वजह से हर एक मिरर अपने अपनी कैपेबिलिटीज रखता है, अपने आप को अलग अलग तरह इंक्लाइन करके अलग अलग स्काईज का, जो ऊपर हमारा स्काई है, जो आसमान है, अलग अलग आसमान की तरफ को मुँह करके रखे होते हैं अपने। तो बहुत वाइड एरिया को जो है कवर करने वाले हैं। इतना समझ में आ गया आपको? मतलब काफ़ी आपको समझ में आ रहा होगा कि यार मैं मतलब ऐसे गिना क्या दूँ, मतलब बहुत चीज़ें ऐसी कि बहुत बड़ा है, दूसरी बात फिक्स नहीं है, घूम सकता है, काफ़ी चीज़ों को कवर कर सकता है और बहुत ज़्यादा प्रिसाइज है, है ना, बहुत ज़्यादा क्या है प्रिसाइज है, मतलब कि अपने आप में टू द एक्यूरेट पॉइंट तक बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। हल छोटी छोटी हलचलों को, जो छोटी छोटी वेवलेंथ है, कोई छोटी सी आवाज़ ही वहाँ पे होती है, है ना, आवाज़ ही मान लीजिए, वेव है ना, आवाज़ मान लीजिए आप अपने आप में, कोई छोटी सी आवाज़ जो हम नहीं सुन पाते, हमारे टेलीस्कोप्स, हमारे डिवाइस नहीं उसको महसूस कर पाते आज अभी के, तो वो ये महसूस कर पाएगा। तो काफ़ी जो दावे हैं कहीं ना कहीं साइंटिस्ट और रिसर्चर जो अलग अलग कंट्रीज़ के हैं, उन्होंने भी सच इसको साबित किया कि हाँ चाइना इस बार फालतू नहीं बोल रहा है, खाली अपनी तारीफ नहीं कर रहा है, इस बार इन, इनका सच है, क्योंकि देखिए बीस साल पहले से जिन्होंने सोचा होगा कहीं ना कहीं वो कुछ अच्छा कर पाएंगे। अब बात करूंगा इंडिया का स्टेटस कहाँ पर है। इंडिया ऐसा नहीं है कि दोस्तों कि इंडिया कहीं पीछे छूट गया है, इंडिया का भी मैं आपको दिखाता हूँ।
और साथ में आप वीडियोस चल रहे होंगे, वीडियोस का भी लुत्फ उठा रहे होंगे दोस्तों, है ना। तो वीडियो को थोड़ा पॉज करके अभी मैं दिखाता हूँ आपको। तो देखिए इंडिया का जो RADIO TELESCOPE है उसका नाम है giant metre wave radio telescope, जो कि सबसे ज़्यादा बड़ा है इंडिया का। और इसकी जो जैसे उसका 500 मीटर था ना, इसका कितना है, इसका 45 मीटर है। देखिए अब ऐसा आपको लग रहा हो कि कम है, लेकिन ये होता है कि दोस्तों आप इतनी बड़ी चीज़ों को ना, मैंने आपको जैसे बताया, अब जैसे गुड़गांव, अब पुणे वाला इलाका है, वहाँ भी तो बहुत ज़्यादा लाइट पोल्यूशन होगा, तो इतना ज़्यादा डिटेक्ट नहीं कर पाते, बहुत चीज़ों का पोल्यूशन होता है। अब जैसे इसमें लाइट का पोल्यूशन नहीं अगर मैं कंसिडर करूँ तो रेडियो का, रेडियो वेव्स का पोल्यूशन तो होगा ना, आपके मोबाइल फ़ोन्स की वेव्स, हर एक चीज़ का जो ब्रॉडबैंड है, यहाँ से राउटर्स हैं। और अगर मैं यहाँ से बात करूँ आपके रेडियोस के बारे में, जो रेडियो है ना, रेडियो रेडियोस भी तो काफ़ी लोग यूज़ करते हैं, तो काफ़ी चीज़ें ऐसी जो कि उसकी फ्रीक्वेंसी को अफेक्ट करती हैं। तो इतना बड़ा जो हम बनाना चाहें तो वो नहीं बना सकते। एक तो लोकेशन भी चाहिए, जगह भी चाहिए, उतना हर एक चीज़ की जो व्यवस्था है वो उतनी हो नहीं पाती। लेकिन इंडिया ने यहाँ पे ऐसा नहीं कि अपने देश में नहीं बन पा रहा तो कुछ हार मान ली, ऐसा नहीं है। इंडिया ने भी बहुत मुँह तोड़ जवाब दिया, मतलब अगर मैं कहूँ एक कॉम्पिटिशन के साथ है चाइना के साथ। और यहाँ पर जो बात निकल के आती है वो अभी आपको दिखाता हूँ, देखिए बहुत ही बढ़िया निकाला अभी। ये देखिए, India join world's experts to design the largest radio telescope on earth. ये बन चुका है तो नवंबर 2013 का है, लेकिन ये जो चीज़ है ये तो बन चुकी है। और इसका जो मैं डिटेल एनालिसिस आपके लिए लेकर आ जाऊंगा, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। इसका नाम जो इस, वैसे उसका नाम क्या है, FAST, उसका नाम क्या है, FAST, F A S T है ना उसका नाम। और इसका नाम क्या है, इसका नाम है तो एस के ए प्रोजेक्ट, यहाँ लिखा है। और ये साउथ अफ्रीका के अंदर एक जगह है, वहाँ पर ये प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है, सबसे लार्जेस्ट प्रोजेक्ट है ये। और वैसे तो अभी लार्जेस्ट कौन है, ये अपना चाइना वाला, ये भी है। और कहीं ना कहीं इसके अंदर बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जो इसके अंदर कॉस्ट दे रही हैं, फंडिंग लगा रही हैं। इंडिया भी इसके अंदर पार्टनर है, इंडिया के साइंटिस्ट के अंदर काम कर रहे हैं, जो इंडिया की एक डिपार्टमेंट है एस्ट्रोफिजिक्स के नाम पर, वो इसके ऊपर अपना पूरा जान जोखिम सब लगा रखी है, है ना। ऐसा नहीं हम कहीं पीछे हैं। तो this is all the end of the analysis. इसके ऊपर वैसे मैं खास एक वीडियो लाऊंगा आपके लिए, है ना। मीरकेट नाम का एक पूरा मिशन है और साउथ अफ्रीका में किस हिसाब से इसकी आगे डेवलपमेंट चल रही है वो भी बताऊँगा आपको। और टेलीस्कोप्स आने वाले टाइम में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, हमारे को बताएंगे कि ब्रह्मांड की स्थापना कैसे हुई थी, ब्रह्मांड कैसे स्टार्ट हुआ था और एलियंस कैसे, ये तो सब एलियंस वाली बात कहाँ पे हो जाती है कि हलचल क्या हो रही है। मतलब मान लीजिए अगर कोई एलियन भी है, कोई कोई चीज़ हमारे जैसा कोई होगा इंसान, मतलब मान लीजिए कि किसी और प्लेनेट में, तो वो कुछ अगर उसके पास भी ऐसी टेक्नोलॉजी होगी रेडियो वेव्स वाली, हमसे भी अच्छी होगी, तो कहीं ना कहीं हमारे रेडियो वेव्स और उसके रेडियो टकराएंगे और हम कहीं ना कहीं पता लगा पाएंगे। कुछ ऐसा जी ये लोग है, मतलब आप ऐसा समझ सकते हैं आम भाषा में, बताना चाहता हूँ मैं आपको। तो यही था एंड ऑफ द एनालिसिस. छोटे छोटे आदमी को, मतलब जिनके पास इतनी नॉलेज नहीं है साइंस की, उनको भी मैं सोचता हूँ कि पता लग जाए ऐसी चीज़ों के बारे में, क्योंकि आज का इंडिया मीडिया, इंडियन मीडिया जो है ना इसको कवर नहीं कर रहा। अगर हम 20 साल पहले हमने भी सोचा था तो हम भी अपनी कंट्री में कहीं ना कहीं ऐसी लोकेशंस की बात नहीं कि हमारे कंट्री में लोकेशंस नहीं है इतनी अच्छी, चलो हमारी कंट्री में नहीं कहीं हम खरीद के कुछ ऐसा बना सकते थे, लेकिन बहुत ज़्यादा पहले इंडिया, अगर चाइना ने 2008 में स्टार्ट किया और इंडिया ने 2013 में, वो भी लोगों के साथ, और चाइना ने अकेले स्टार्ट किया है 2008 में, पाँच साल पीछे तो है ही हम चाइना से। खैर ये बात हम कहाँ से छुपाएंगे। तो इंडिया में, इंडियन मीडिया में खास बात क्या है ना कि दोस्तों कोई कवर नहीं करता इंडियन मीडिया में, सब ऐसी मतलब पॉलिटिक्स, जो राजनीति की खबरें होती हैं, जो ये राम मंदिर विवाद, ऐसी चीज़ों की, मतलब मैं कहता हूँ कि कवर करिए, लेकिन साइंस और टेक्नोलॉजी को भी अपना एक महत्व दीजिए दोस्तों, क्योंकि आने वाला टाइम इन्हीं सब चीज़ों का है। हमारा यूथ बहुत बड़ा है, हम सिर्फ अगर इन्हीं चीज़ों में निकलते रह गए, राजनीति क्या है, पॉलिटिक्स क्या है, तो हमारा जो 65% यूथ है इंडिया का वो ऐसे ही भटकता हुआ रह जाएगा अगर इन न्यूज़ चैनल्स को देखेगा। देखता कोई नहीं है मेरे हिसाब से, यूथ तो अपना इन्हीं चीज़ों को देखता है यूट्यूब के अंदर। तो this is all the end of the analysis. आपको अगर हमारी ऐसी चीज़ें पसंद आती हैं तो लाइक करिएगा दोस्तों, कमेंट भी करिएगा कोई डाउट है आपके अंदर, और हम उसको रिजॉल्व करेंगे और ऐसी वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। लेकिन उसके लिए आपका जो है जोरदार बिल्कुल समर्थन चाहिए हमें, और जो भी करिए लोगों से सब्सक्राइब करवाइए, शेयर करवाइए, है ना। बाकी तो मैं क्या कहूँ, अगर अच्छा लगेगा तो आप सभी करवाएंगे ना। तो thank you and and thank you and have a nice day ahead. आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।